हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है Kirosha Nursing Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। जी हाँ दोस्तों, गुजरात के सभी नर्सिंग स्टूडेंट को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत बधाइयाँ। एक बार फिर से गुजरात में nursing officer staff nurse grade three की वैकेंसी आ चुकी है। चलिए देखते हैं क्या क्या मैंडेटरी चीजें आपको चाहिएगी, कौन कौन से सर्टिफिकेट चाहिएंगे, कितना एक्सपीरियंस चाहिएगा, कैसे प्रिपरेशन करेंगे, एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है और आपका सैलरी स्ट्रक्चर क्या रहने वाला है, सभी टॉपिक पे अपन डिस्कस करेंगे। तो अपने जो भी गुजरात के स्टूडेंट हैं नर्सिंग के, आपकी जिम्मेदारी बनती है उन तक जरूर जरूर शेयर करें। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं विदाउट देरी किए। ये जो वैकेंसी किसके अंडर है, ये जो वैकेंसी कौन कंडक्ट करा रहा है और किसके अंदर वैकेंसी, तो अभी देखेंगे अपन। यस, हाँ जी, तो advertisement recruitment of the staff nurse grade three commissioner of the health of the medical services of the Gujarat government के अंदर ये वैकेंसी आने वाली है। और चलिए देखते हैं इसके बारे में, आपकी जो कंडक्टिंग अथॉरिटी है, इसका एग्जाम कौन कंडक्ट कराएगा, कैसे सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा, ये सब प्रोसेस कौन देखने वाला है, तो उसके बारे में देखते हैं। सर ये सभी प्रोसेस करेगा commissioner of the health and medical services and medical education, कहाँ पे, गांधीनगर। ये सब चीजें यहाँ पे होने वाली है दोस्तों, एग्जाम कंडक्शन से लेके सिलेक्शन प्रोसीजर तक। पोजीशन कौन सी है, तो स्टाफ नर्स ग्रेड थ्री की है। कौन सी पोजीशन है, स्टाफ नर्स ग्रेड थ्री की। Total number of the vacancy देखो तो 1903, 1903 वैकेंसी है, मतलब लगभग 2000 वैकेंसी है। बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी। लोकेशन कहाँ रहेगा, तो लोकेशन ये government hospital and community health centre in Gujarat है ना। तो ये लो भाई, community health centre CHC Gujarat के अंदर आपकी पोस्टिंग होगी, आपकी ज्वाइनिंग होने वाला है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स। फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। फॉर्म स्टार्ट कब से हुए हैं, फिफ्थ ऑफ द अक्टूबर से फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट कौन सी है, तो थर्ड ऑफ द नवंबर को आपकी दोस्तों लास्ट डेट रहने वाली है, लास्ट डेट रहने वाली है। चलिए तो फॉर्म फटाफट से आप भर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है आपको, या फिर ओजास साइट पे जाके आप सीधा आपका फॉर्म फिल कर सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में क्लिक कीजिएगा, आपकी लिंक अवेलेबल है। चलिए दोस्तों, टोटल वैकेंसी कितनी है, तो 1903 मैंने वैकेंसी बता दी, जिसके अंदर एससी की एससी की एडजस्टेड वैकेंसी और फाइनल वैकेंसी कितनी है, 133। कितनी वैकेंसी है दोस्तों, 133 वैकेंसी एससी की है, एसटी की 285 है, एसईबीसी की 513 है, ईडब्ल्यूएस की 190, ईडब्ल्यूएस जो जनरल कैंडिडेट हैं जिनकी इकोनॉमिकल कंडीशंस थोड़ी सी वीक है उनके लिए 190, पीएच के लिए 76 और जनरल के लिए 782 वैकेंसीज अवेलेबल है दोस्तों, ठीक है। फाइनल वैकेंसीज ये क्राइटेरिया रहेगा, इतनी आपकी वैकेंसी रहने वाली है। तो फटाफट से फॉर्म भर ले, आपका प्रिपरेशन तो चल ही रहा है और सिलेक्शन के लिए आगे बढ़े। इंपॉर्टेंट नोट्स जो देखें अपन, Eligibility आपका ओनली इंडियन, इंडिया के किसी भी कोने किसी भी स्टेट का एस्पिरेंट इसको अप्लाई कर सकता है। Reservation certificate, candidate must include the relevant certificate in their application. जो जो आप आपके रिजर्वेशन कैटेगरी के सर्टिफिकेट है आपको अप्लाई करना है इसमें। रिजर्व कैटेगरी की वैकेंसी कहाँ पे है, तो sir S C, S T, S C B C इन सब के लिए है। वुमन के लिए स्पेशल, वुमन के लिए राजस्थान में 50 परसेंटेज है, गुजरात में अभी भी 33 परसेंटेज रिजर्व है वुमन के लिए। मतलब 100 में से 67 सीटें दोनों के लिए रहेगी, 50-50 मेल फीमेल, और 33% सेपरेट फीमेल के लिए रहने वाली है दोस्तों। तो बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी स्टेट गवर्नमेंट गुजरात में। मिलिट्री पर्सन के लिए 10% सीटें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन रहेगा। 10 मतलब आपकी अगर 1903 सीटें हैं तो आपके मिलिट्री पर्सन के लिए समथिंग अराउंड 190 सीट, 190 सीट रिजर्व रहने वाली है मिलिट्री सर्विसेज, मतलब जिसके पेरेंट्स मिलिट्री में है। ये जो बेनिफिट है आप रूल एंड सब देख लीजिएगा, तो ये रिजर्वेशंस आपकी है। सैलरी स्टैंडर्ड बाकी गवर्नमेंट देखे, जैसे कंपेयर करें राजस्थान गवर्नमेंट में क्या होता है और गुजरात गवर्नमेंट में क्या होता है। आप अगर सोच रहे होंगे, आपके दिमाग में ऐसा आ रहा होगा कि सर सर क्या सर हम तो गुजरात में हमें 5 साल के लिए फिक्स पे पे रखा जाता है। भैया राजस्थान की बात करूं, राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान गुजरात में देखो 5 साल के लिए 40,000 तो दे रहे हैं, है ना। इसके बाद सिक्योरिटी है, आपको सीधा परमानेंट कर दिया जाएगा, है ना। लेकिन राजस्थान में देख लो, पहले मिलेंगे 7,000, फिर शायद ये बढ़ के अभी 18,000 तक कर दिए हैं। ये अब करते जाओ, 3 साल प्लस सर्विस होनी चाहिए, फिर बोनस में परसेंटेज होगा, बोनस का परसेंटेज जोड़ेंगे, फिर नई वैकेंसी आएगी परमानेंट, फिर उनको बेनिफिट दिया जाएगा, फिर इसमें से कुछ लोग रह जाएंगे, इसमें आधे कुछ लोग नए आएंगे, ये सब प्रक्रिया चलती रहती है, है ना। कम से कम आपको लगेगा तो सही कि यार घर के पास मेरी नौकरी 5 साल बाद तो मैं परमानेंट हो जाऊंगा और स्टार्टिंग 40 प्लस थाउजेंड सैलरी है तो बहुत बढ़िया है मेरे हिसाब से, है ना। स्टेट गवर्नमेंट में हर स्टेट के अलग अलग रूल होते हैं, कोई स्टेट ज्यादा सैलरी देता है, लेकिन राजस्थान में देखो तो परमानेंट के बाद सैलरी ज्यादा है, लेकिन वहां पे परमानेंट तक पहुंचते पहुंचते ही बहुत टाइम लग जाता है। ऑलमोस्ट जो 3 इंक्रीमेंट की बात है उसमें एक इंक्रीमेंट तो वैसे ही निकल जाता है टेम्परेरी सर्विस करने के लिए।
I hope आपको ये चीज समझ में आ रही होगी। तो कोई बुरा नहीं है, बहुत बढ़िया मौका है। घर के पास जो प्राइवेट जॉब कर रहे हो उससे बेटर ये चांस लीजिए और अपनी तैयारी को स्टार्ट कीजिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? तो सर बीएससी नर्सिंग होनी चाहिए, जीएनएम हो तो भी चलेगा, बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम होना चाहिए। मेजर चीज सर, इंडिया के कोई भी फॉर्म भर सकते हो, तो बीएससी और जीएनएम तो हमने भी करी है दूसरे स्टेट के लिए, उनके लिए चलो बात करेंगे। अल्टरनेटिव क्वालिफिकेशन, अगर आपने एएनएम करी है या फिर female health worker with at least ten year of experience है, कितना ten year of regular services of the state government और panchayat services, must pass a BSc nursing और जीएनएम डिग्री। इसके साथ अगर आपने जीएनएम और बीएससी की डिग्री कर दी है तभी भी आप एलिजिबल हो। Age relaxation available as per the current, ठीक है। Registration requirement, must hold a valid registration or permanent staff nurse registration. This must be verified during the application process. No other document will be accepted. मतलब आप जब फॉर्म भरोगे तब आपका Registration मस्ट है, तब आपका Registration मस्ट है, ये चीज ध्यान रखना। नहीं तो, तो इसका मतलब समझ लो अदर स्टेट वालों के पास होगा क्या Registration? मुझे नहीं लगता है होगा। तो फॉर्म भरने के लिए तो एक महीने का भी टाइम नहीं है और उसमें Registration प्रोसेस करना मुश्किल है। जो रजिस्टर्ड है, जिसके पास Registration है, वो लोग एलिजिबल है। आप आगे बढ़े, फॉर्म भरे। लैंग्वेज आपको भाई गुजराती और हिंदी या दोनों आनी चाहिए। चलो ये तो आपको आ जाएगी। Age limit minimum twenty year, maximum forty year. तीन नवंबर तक चालीस साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, तीन नवंबर से फोर्टी ईयर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अपर एज लिमिट forty five year है ना। Upper age limit reserve category के लिए 45 ईयर है। ओबीसी के लिए देखें तो तीन साल होती है तो 43 ईयर है। बाकी सब आप रूल्स डिटेल में पढ़ सकते हो category wise. General reserve category five year relaxation है। डिसेबिलिटी के लिए 40% एंड मोर देन डिसेबिलिटी है तो 10 ईयर एज रिलैक्सेशन है। पीडीएफ अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन में, आप जरूर ज्वाइन करें। आप एक काम कर लीजिए या फिर यू, आपके गूगल पे ये टाइप कर दीजिए we mentor 247, we mentor two forty seven dot com. यहाँ पे आपको सभी टाइप की वैकेंसी वन क्लिक में विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं, कभी गूगल का आ गया कभी कुछ नहीं आएगा, आपको सभी चीजें वहां पे क्लिक करके भी आप फॉर्म फिल कर सकते हो, पूरी डिटेल अवेलेबल है। Candidate from the arm force with the minimum service of the six month to three year relax, हाँ छह महीने की सर्विस हो गई है तो आपको एज रिलैक्सेशन तीन साल का मिलेगा भैया। Female candidate, female candidate in the reserve category will receive five year Relaxation of the upper age limit as per the resolution आपका 1997 में था, तो मेरे हिसाब से गुजरात में इतने एज के बाद लोग कम मिलेंगे, तो घबराने वाली बात नहीं है। आप अगर एज क्राइटेरिया में आते हैं तो पूरे रूल पढ़ ले, बाकी तो सब एलिजिबल हो, कोई दिक्कत है नहीं। एग्जामिनेशन फॉर्मेट भैया आज के टाइम में ऑनलाइन के टाइम में भी ओएमआर आपका एग्जामिनेशन होगा, है ना। टोटल एमसीक्यू भैया 200 एमसीक्यू बहुत आने वाले हैं। पेपर वन नर्सिंग सब्जेक्ट में से 100 एमसीक्यू आएंगे, गुजराती में से 100 एमसीक्यू आएंगे, नर्सिंग के 100 एमसीक्यू और गुजराती के 100 एमसीक्यू, है ना। तो भैया दोनों पढ़ना पड़ेगा, गुजराती भी पढ़ना पड़ेगा और नर्सिंग भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। पेपर वन में क्या आएगा, नर्सिंग सब्जेक्ट 100 एमसीक्यू, जिसमें ब्रेकडाउन आपके सभी फंडामेंटल के 20, मेडिकल सर्जिकल के 20, मिडवाइफरी के 20, मेंटल हेल्थ नर्सिंग के 20, तो सब्जेक्ट वाइज आएंगे। कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के 20 क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। पासिंग क्राइटेरिया मतलब आपको 80 मार्क्स लाने ही है 200 में से, तभी आप पास कर जाओगे। ड्यूरेशन 2 आवर का है। लैंग्वेज अवेलेबल इन गुजराती और इंग्लिश, तो आपके गुजराती लैंग्वेज तो गुजराती में आने के चांसेस है, नर्सिंग के आपके क्वेश्चन इंग्लिश में आ जाएंगे। Selection procedure of the staff nurse कैसे होगा, तो ये बता दिया आपको, ओएमआर शीट होगी और ये वाले इतने क्वेश्चंस आएंगे। चलिए पेपर वन सब्जेक्ट बेसिस वाली चीजें बता दी आपको। यस, गुजराती लैंग्वेज में क्या पूछा जाएगा, 100 क्वेश्चन में लैंग्वेज, गुजराती लैंग्वेज से 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ग्रामर से 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, लिटरेचर से 30 क्वेश्चन पूछे गए, हो गए ना 100 क्वेश्चन। मतलब ये वाला एरिया भारी है। Marks each question carries 1 marks. Passing criteria minimum 35% requirement to the pass, तो 35 टू 40, इसमें गुजराती में भी याद रखना। ये लो भाई, तो आपके गुजराती में भी 100 में से 35 मार्क्स तो चाहिए, नर्सिंग में से 100 में से 40 मार्क्स चाहिए, मतलब दोनों मिला के 75 नहीं चाहिए, दोनों पार्ट में आपको सेपरेट पास होना पड़ेगा। नर्सिंग में 100 में से 80 ले आए ऐसा नहीं चलेगा। Language conducted only in Gujarati, Gujarati वाली चीजें गुजराती में ही पूछी जाएगी। ये लो भाई। स्कोरिंग मेरिट, नेगेटिव मार्किंग 0.25, ठीक है। Passing requirement candidate must pass in both part, आपको गुजराती वाले में भी पास होना पड़ेगा, इंग्लिश वाले नर्सिंग वाले पार्ट में भी पास होना पड़ेगा। Merit list based on the total mark, आप दोनों में मिला के 75 नहीं होने चाहिए, सेपरेट 40 प्लस 70। अब 100 में से 80 ले आओ, लेकिन गुजराती में आप 100 में से 30 ला रहे हो तो आप फेल हो, मतलब दोनों सब्जेक्ट में लाना जरूरी है। I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। कोई डाउट? कोई डाउट? मतलब आपको दोनों पार्ट पढ़ने हैं, और अगर आप तैयारी शुरू करना चाहते हो तो KiroshaAcademy से जुड़ जाओ, आपको गुजराती के लेक्चर, गुजराती व्याकरण सभी चीजें पढ़ाएंगे। एप्लीकेशन फी स्ट्रक्चर आप देखो, जनरल कैटेगरी के लिए 300 प्लस पोस्टल चार्जेस है, ये ऑनलाइन पेमेंट होगा, सबमिशन पोस्टल एप्लीकेशन Download application from the OJAS, ठीक है, और submitted designated post office A four size, right. आप ऑनलाइन कर सकते हो और यहां से सबमिशन कर सकते हो ए फोर साइज पेपर में प्रिंट निकाल के। कैटेगरी के लिए फी फ्री है, फ्री है, फ्री है, फ्री है, इनके लिए फीस नहीं है। तो ये हमारी KiroshaAcademy का ऐप का स्ट्रक्चर है, आप जरूर डाउनलोड करें। व्हाट्सएप का ग्रुप और मैंने टेलीग्राम का ग्रुप बताया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप जरूर ज्वाइन करें फॉर द क्विक अपडेट। यहाँ पे कुछ फ्री कोर्स मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेगी, फ्री टेस्ट मिलेंगे, सोशल मीडिया यहाँ से हमसे कनेक्ट हो सकते हो, डेली क्विज होते हैं, मेंटरशिप होता है और यहाँ पे पेड कोर्स रहते हैं। और eight five zero two zero six five zero eight zero यहाँ पे नंबर आपको दिख रहा है, जरूर व्हाट्सएप पे एक बार मैसेज करके देखें। धन्यवाद दोस्तों।